हाय एवरीवन, आज के वीडियो में आपका स्वागत है। सबसे पहले अपॉलोजीज़ कि मैं हिंदी के बहुत ज़्यादा वीडियोस शूट नहीं कर पाता। अभी मैं थोड़ा सा ध्यान दे रहा था अपने हेज फंड पे। आ, मैंने शुरू किया है, आप लोगों की ब्लेसिंग के साथ वो काफ़ी अच्छा चल भी रहा है। आ, वो एच एन आईज़ के लिए तो मैं ज़्यादा बात नहीं करूँगा उस बारे में, लेकिन मेरा काफ़ी टाइम उसको चलाने में निकल रहा है। सिमिलरली मैं अपने बच्चों के साथ घूम भी रहा हूँ, ध्यान थोड़ा बहुत हाँ you know उनके साथ टाइम ज़्यादा स्पेंड करने की कोशिश कर रहा हूँ, तो उस पढ़ाई लिखाई में उनको सिखाने में भी टाइम निकल जाता है। मैंने सोचा कि हिंदी के ऑडियंस के लिए भी अब मैं थोड़ा सा क्विक अपडेट वाला एक सेक्शन शुरू करता हूँ। तो मैं फटाफट जब भी, भी मार्केट चल रहा होगा, कुछ मेजर चेंजेस आ रहे होंगे, कुछ मुझे बताना होगा, तो मैं कोशिश ये करूँगा कि हफ्ते में दो से तीन वीडियोस निकालना शुरू करूँ हिंदी की ऑडियंस के लिए। तो उस संदर्भ में आज मैं आपके लिए एक वीडियो लेके आया हूँ जिसमें आपको मार्केट का ओवरव्यू मिल जाए। तो चलिए आज के वीडियो में चार पांच मुख्य बातों पे बात करते हैं। सबसे पहला तो क्वेश्चन ये आ रहा है इन्वेस्टर्स के दिमाग में कि यार क्या मार्केट सच में ओवर वैल्यूड हो गया है, हम यूफोरिया जोन में तो नहीं है, क्रैश तो नहीं आ जाएगा वगैरह वगैरह। ये पहला चीज़। दूसरी चीज़ कि इन्वेस्ट करना जारी रखें, अंडर वैल्यूड अपॉर्चुनिटीज़ कहाँ हैं, डिफेंस में कर दें ये वो। तीसरी बजट को रिलेटेड बहुत बातें हैं कि यार बजट आने वाला है तो अब बिल्कुल रॉकेट बन जाएगी सब सारी चीज़ें, तो उसको कैसे हमें डिसिफर करना चाहिए। फोर्थ कि अब नेक्स्ट मेजर अपमूव कब आएगा, राइट, कि अभी तो रैली अच्छी खासी आ गई तो अब क्या है। तो निफ्टी से कहानी पूरी शुरू करते हैं। ये चार पांच रॉ फॉर्मेट के पॉइंट्स मैं आपको फटाफट बता देता हूँ। आपने शायद ये पॉइंट्स पहले भी सुने होंगे मेरे से, लेकिन मैं आपको एक बार कंसोलिडेट करके बता दूंगा। तो अभी जो मार्केट में चल रहा है उसमें आपको एक अच्छी ग्रिप मिल जाएगी। तो सबसे पहली चीज़ कि अगर आपको पता करना हो कि मार्केट ओवर वैल्यूड है, अंडर वैल्यूड है, तो दो चीज़ों का ध्यान रखें। तो सबसे पहली चीज़ तो ये आती है कि निफ्टी पीई जो होता है ना, निफ्टी पीई रेशियो, तो ये निफ्टी पीई रेशियो दिखाता है, आप गूगल मार लेना आपको मिल भी जाएगा। तो अगर आप ये पिंक लाइन देखोगे तो आपको पता चलेगा कि एक फेयरली वैल्यूड जो निफ्टी पीई होता है वो बीस से पच्चीस के बीच में आता है। एंड अगर आप पुराना डेटा भी उठा के देखो कि जैसे दो हज़ार आठ दस के बाद वाला क्रैश के बाद, तो भी आप देखोगे कि इसी रेंज में घूमा था काफ़ी टाइम तक। ये बेसिकली रिकवरी जोन होता है एंड ये भी एक तरीके से रिकवरी जोन चल रहा है। एक मैं क्विक साइड नोट दे दूं कि पीई का मतलब क्या होता है। पीई होता है एक तरीके का वैल्यूएशन मल्टीपल, एंड ये एक तरीके से इंडिकेट करता है कि बाजार कितना महंगा है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप जाओ दो हज़ार इक्कीस में जब एक मेजर रैली आई थी दो हज़ार बीस के बाद वाली, तो उस समय जो था, उस समय पीई था मार्केट का बयालीस, तो ये काफ़ी बढ़ चुका था। अभी कितना है? अभी तो यार ये तेईस चौबीस के आसपास चल रहा है, तो ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा आ गया। एंड मेरा अनुमान ये है कि अभी ये काफ़ी टाइम तक ऐसे साइडवेज घूमेगा, राइट, हाँ, जैसे कि यहाँ पे हुआ था, because this was a recovery phase, recovery phase था। एंड रिकवरी कहाँ से आई थी? ये दो हज़ार आठ की क्राइसिस के बाद आई थी रिकवरी, राइट। सिमिलरली यहाँ से ये जो क्राइसिस थी उसके बाद आप देखो तो निफ्टी पी स्टेबलाइज तो यहाँ से ही होना शुरू हुआ है। तो ये स्टेबिलिटी जोन मेंटेन रहेगा मेरे हिसाब से काफ़ी लंबे टाइम तक।
जिसका दूसरा इंपॉर्टेंट मुद्दा आता है जो मैं आपके साथ डिस्कस करना चाहता था कि पीई में होता है अर्निंग्स, राइट। सो अगर किसी स्टॉक में सिर्फ प्राइस प्राइस ग्रोथ हो रही है लेकिन अर्निंग्स ग्रोथ अकॉर्डिंगली और प्रोपोर्शनेटली नहीं हो रही, इसका मतलब क्या होता है अकॉर्डिंगली और प्रोपोर्शनेटली का? ये मान के चलो कि स्टॉक था सौ रुपये पे, पहुंच गया दो सौ रुपये पे, उसकी अर्निंग थी सौ रुपये, राइट, एंड वो पहुंची डेढ़ सौ रुपये पे, तो उसकी अर्निंग उसी रेट से ग्रो करी? The short answer is no. तो इस तरीके के स्टॉक्स हो गए overvalued. So to cut the long story short, and ये आपका मेजर की टेक अवे बन जाता है कि भाई देखो यार, अगर पी साइड में ही रहा, ऐसे ही दौड़ता रहा, तो आपको ऐसी कंपनी पकड़ रही है जिसमें अर्निंग्स ग्रोथ होगी। अगर आपने ऐसी कंपनी पकड़ ली जिसमें अर्निंग्स ग्रोथ प्रोपोर्शनेटली नहीं हो रही है स्टॉक प्राइस के कंपैरिजन में, तो आप बुरी तरह फंस जाओगे एंड वो आपके लिए काफ़ी दिक्कत पैदा कर देगा। ये तो हो गया पहला पॉइंट। अब मैं आपको निफ्टी के चार्ट पे ले चलता हूँ एंड बताता हूँ, अपना एस्टिमेट देता हूँ। हम ये एस्टिमेट है यार, गलत हो सकता है कोई, मैं वो थोड़ी अंतर्यामी थोड़ी हूँ कि मैं आपको बता दूँ एकदम सारी चीज़ें सही। तो ये आप देखिए अभी बेसिकली हुआ क्या था एंड थोड़ा सा आपको है ना जूम आउट करके देखनी पड़ेगी चीज़ें। तो दो तीन बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ें हैं, राइट। सबसे पहली इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि अगर आप दस परसेंट करेक्शन देखो मार्केट में कि कब कब आया है रिसेंटली, तो आपको बहुत सारी सिचुएशंस मिल जाएंगी। जैसे कि आप अगर यहाँ से देखो तो ये एक दस परसेंट करेक्शन था, ये इनफैक्ट पंद्रह परसेंट करेक्शन था, राइट। एंड ये रिसेंट डेटा ही है, ये दो हज़ार बीस के बाद वाली डेटा है, राइट। यहाँ पे डेफिनेटली था, यहाँ पे था, राइट, हाँ यहाँ पे था, राइट, हाँ। तो आप देखोगे कि यार चार पांच तो ऐसे इंस्टेंस थे जब मार्केट जो है वो दस परसेंट से ज़्यादा करेक्ट कर चुका था एंड ऐसा पिछले तीन साढ़े तीन साल में ही हुआ है, ओके। सो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट हो जाता है, पहला मुद्दा। दूसरा मुद्दा, अभी आप देखोगे कि चलो यार ये सारी तो कहानी हो गई थी, यहाँ पे कंसोलिडेशन आ गया था, एक अब मेजर रनअप हो चुका है जो यहाँ से ये पॉइंट ए से पॉइंट बी तक हुआ था। इनफैक्ट अब मैं आपको थोड़ा सा जूम इन करके दिखाता हूँ तो आपको कहानी थोड़ी सी ज़्यादा क्लियर होगी। तो यहाँ पे जूम कर लेते हैं। तो आप यहाँ पे देखोगे कि अगर आप वीकली कैंडल पे देख लो या डेली कैंडल पे देख लो तो आपको इस तरीके का जोन था, राइट। एंड ये इस तरीके से जाना चाहिए था, ये मैंने जो डॉटेड लाइन बताई है, लेकिन यहाँ पे ब्रेकआउट आ गया एंड इसको इसने ब्रेक कर दिया। अब मेरे हिसाब से जो एक मेजर इंपॉर्टेंट चीज़ होगी कि ये जो सपोर्ट जोन है, ये जो लाइन है ना आपको दिख रही है रेड वाली, ये होता है सपोर्ट जोन, इस पे वापस निफ्टी आके गिरेगा। अब हो सकता है कि आज से छः महीने बाद गिरे, आज से हो सकता है साल भर बाद गिरे, मुझे नहीं पता, हाँ, लेकिन गिरेगा ज़रूर, राइट। एंड वो आपकी बल्क बाइंग अपॉर्चुनिटी होगी। तो अब आते हैं नेक्स्ट मुद्दे पे कि भाई अगर आप अब दो तीन तरीके के बायर्स हो सकते हैं मार्केट में, राइट। पहले टाइप के बायर ऐसे हो सकते हैं कि देखो यार दो हज़ार बीस में मैंने भर भर के सामान खरीदा, बहुत बढ़िया चला। दो हज़ार इक्कीस में मेरे को थोड़ा सा नुकसान हुआ लेकिन मैंने मार्केट से विड्रॉ नहीं करा। एंड दो हज़ार बाईस, दो हज़ार तेईस में मैंने इन्वेस्टमेंट जारी रखी और अब दो हज़ार चौबीस में मुझे इतने मज़े आ रहे हैं, मज़े ही मज़े, राइट। एंड सब जगह मतलब बस डॉलर ही डॉलर छप रहे हैं, डॉलर नहीं रुपी रुपी छप रहे हैं, तो रुपी रुपी छप रहे हैं एंड यार मज़ा ही मज़ा आ रहा है, राइट। सो पहले तो इस तरीके के इन्वेस्टर्स हो गए जिनने ऑलरेडी बिग मनी या अच्छी अपनी नेटवर्थ लगा रखी है। जैसे फॉर एग्जाम्पल मैंने करीब करीब अपनी सत्तर परसेंट के आसपास नेटवर्थ टोटल पूरी, राइट, स्टॉक मार्केट में लगा रखी है, राइट। एंड मेरे लिए ठीक है भाई, मैं बड़ा खुश हूँ कि चलो यार मार्केट बढ़ रहा है ये वो, राइट। सो ऐसे बायर्स को क्या करना चाहिए और ऐसे इन्वेस्टर्स को क्या करना चाहिए?
बने रहो, ऐसी कोई झंझट वाली बात नहीं है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आपने क्या करनी है कि आपने है ना एक फंड बनाना है। फंड मतलब एक अपॉर्चुनिटी फंड कि मान के चलो कि आपका दस लाख रुपए का पोर्टफोलियो है तो दो लाख रुपए का एक साइड फंड बना लो, उसको कैश फंड बोल लो, उसको आप साइड में रख लो कि जब भी भी दस परसेंट के आसपास गिरावट होगी तब उस फंड से पैसा निकाल के आप लगा देना आराम से, राइट। वो हो गई एक बल्क बाय अपॉर्चुनिटी। तो ये तो हो गया पहला, राइट। उसमें एक दूसरे टाइप के बायस होते हैं जिनको ज़्यादा दिमाग विमाग नहीं लगाना होता, अपनी एसआईपी चल ले दो, राइट। देखो यार एसआईपी से ठीक है, मतलब बन जाता है, लेकिन एसआईपी में आप बारह परसेंट तेरह परसेंट से ज़्यादा रिटर्न नहीं बना सकते, बहुत मुश्किल है अगर आप लार्ज कैप में इन्वेस्ट करते हो तो। मिड कैप स्मॉल कैप में तो प्रोपोर्शनेट रिटर्न बनता है। तो आप एसआईपी जारी रखो, बंद मत करना इन्वेस्ट करना, क्योंकि अभी क्लियर ट्रिगर नहीं है कि मार्केट गिरी जाएगा, राइट। सो उस चक्कर में मत बैठे रहना कि मार्केट गिरेगा तभी मैं खरीदूंगा एंड ऑल that stuff. अच्छी खासी आपकी नेटवर्थ होनी चाहिए मार्केट में, right. That's one. Second key point कि भाई दूसरे तरीके का बायर हो सकता है कि यार हम तो देखते रह गए, राइट, मार्केट दौड़ गया <laughs> 2020 के बाद, राइट, फिर इक्कीस बाईस में अपॉर्चुनिटी आई थी लेकिन हम बैठे रहे, हम सोचते रहे कि भाई मार्केट और गिरेगा तब खरीदेंगे तब खरीदेंगे, लेकिन मार्केट ने फिर दौड़ लगा दी और अब तो ऑल टाइम हाई पे है, तो अब क्या करें, राइट। यार देखो सबसे पहले तो आपको नेटवर्थ का कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए, राइट। नेटवर्थ का मतलब क्या होता है, बहुत सिंपल सी चीज़ है कि मान के चलो कि आपका एक घर है, राइट, आपकी नौकरी है, राइट, आपके पास दुनिया भर के एफ डी एफ डी हैं एंड दुनिया भर की सारी चीज़ें हैं, राइट। एंड इसका आप कंप्यूटेशन बैठा लो, मान के निकल के आता है कि आपकी टोटल नेटवर्थ है वन करोड़ रुपी, राइट, सब कुछ मिला मिलू के सारे एसेट्स। एंड आपकी नौकरी चल रही है, नौकरी से आपको दस लाख रुपए की कमाई होती है साल की, राइट, एंड तो आपकी एक करोड़ की तो नेटवर्थ हो गई एंड प्लस आपकी दस लाख रुपए की नौकरी हो गई जो आपको हर साल तनख्वाह देती है। तो इसमें अब आपको करना क्या है कि अब आपको एक डिसीजन लेना है कि देखो यार लॉन्ग टर्म के हिसाब से स्टॉक मार्केट अच्छा करता है तो स्टॉक मार्केट में हमारा एक्सपोजर तो होना चाहिए। तो एटलीस्ट आप पहले अपनी तीस परसेंट नेटवर्थ तो ले ही आओ मार्केट में, जितनी जल्द से जल्द आ सकते हो। हाईएस्ट लेवल पे भी ले आओगे तो कोई इशू नहीं है। क्यों? क्योंकि ऐसे मानो कि अगर आप अभी जाके एक बल्क इन्वेस्ट भी कर दो तो भी ऐसा नहीं है कि डूब गए, राइट। अगर आपकी नेटवर्थ मात्र बीस तीस परसेंट है मार्केट में तो आप आगे चल के क्या होगा, आप इंक्रीज करोगे ना नेटवर्थ। आपका गोल ये होना चाहिए कि पचास साठ परसेंट नेटवर्थ तो अपनी रख दो मार्केट में, स्पेशली अगर आप यंग हो तो। अगर आप स्लाइटली ओल्डर हो, राइट, अगर आपकी एज थोड़ी सी ज़्यादा है तो बात अलग है, लेकिन यहाँ पे आप एक सिंपल सा ये कंप्यूटेशन बैठा सकते हो, राइट। ये मैं आपसे बोलूँगा, ये थोड़ा सा लॉन्ग टर्म आप सोचना, एकदम मतलब जो एकदम शॉर्ट टर्म जो थिंकिंग होती है वो एग्जिबिट मत करना, वो ठीक नहीं होता, राइट। कि मतलब यार फिर यार वही गैम्बलर वाला पॉइंट ऑफ व्यू हो जाता है, फिर आप गो आके गैम्बलिंग ही कर लो, राइट, अगर आपने करना है तो। अगर आप इन्वेस्टर हो तो थोड़ा इन्वेस्टर की तरह सोचो एंड थोड़ा सा ये सोचो कि देखो पहला क्वेश्चन नंबर ए जो आता है कि आपको रिटर्न सबसे बढ़िया कहाँ से मिल सकता है। तो यूजुअली होता ही है कि अगर आपको लिक्विड रिटर्न चाहिए, लिक्विड मतलब कि आपने जैसे मान लो म्यूचुअल फंड में या स्टॉक में पैसा डाला, आपको ज़रूरत है हफ्ते दस दिन में तो निकल जाएगा आपका पैसा। हो सकता है यार मार्केट नीचे चल रहा हो तो कम आपको रियलाइजेशन हो, हाँ, थोड़ा सा प्रिंसिपल लॉस हो जाए, वो रिस्क तो हमेशा होती है, नो डाउट अबाउट दैट। लेकिन अगर आप तो निफ्टी फिफ्टी का आप चार्ट देख लो तो आप देखोगे कि ये जो लाइन है ये हमेशा ऐसे ऐसे चलती रहती है, राइट। तो ऊपर ही जाता है, बीच में वॉलेटिलिटी होती है। तो आपको एक लॉजिकल इन्वेस्टर की तरह अगर आप सोचोगे तो आपको क्या होना चाहिए, सबसे पहली चीज़ तो ये होनी चाहिए कि आपकी नेटवर्थ करीब करीब यार एटलीस्ट बीस तीस परसेंट तो हो मिनिमम, एंड इसको आप ओवर टाइम एक्सपैंड करके ले जाओगे पचास साठ परसेंट तक, ये तो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो ये जो दूसरी कैटेगरी का इन्वेस्टर है जिसने मिस आउट कर दिया कि भाई हम तो, तो बैठ देखते रह गए सब, ना छूट गई, बस छूट गई, ये वो स्टफ, तो आपको क्या करना चाहिए? सबसे पहले तो आप बीस तीस परसेंट फटाफट पैसा डाल दो, अभी भी डाल दो तो ऐसा कुछ इश्यू नहीं है, राइट, बढ़ जाएगा मार्केट, थोड़ा बहुत हो सकता है आपको वो प्रॉब्लम रहे, लेकिन अगेन हाँ वो जो मैंने आपको बीस परसेंट वाला कॉन्सेप्ट बताया था कि एक कैश फंड आप बना लो, वो ज़रूर बनाना, क्योंकि इससे होगा कि, कि आप डाउनवर्ड एवरेज कर सकते हो, राइट। कि अभी मान लो मार्केट पच्चीस हज़ार पे है एंड फिर वो दस परसेंट गिर गया तो साढ़े बाईस पे पहुंच गया, तो उस टाइम पे आपका जो कैश फंड है वो आप डाल देना, तो आपका लॉस जो है वो मिनिमाइज हो जाएगा। फिर आपको हिम्मत मिल जाती है, एक थोड़ी सी अंदर से ताकत आ जाती है कि अच्छा हम मार्केट में डटे रहेंगे टाइप। मार्केट में डटे रहोगे, उसके हिसाब से स्ट्रैटेजी बना लोगे तो you know survive कर जाओगे। पाँच सात साल सर्वाइव कर गए तो आपका अच्छा पैसा बन ही जाएगा, क्योंकि एक बुल रन तो आई जाती है अच्छी खासी चार पाँच साल में। तो ऐसे सोचो, ये दो कैटेगरी ऑफ इन्वेस्टर्स हो गए। अब तीसरा पॉइंट आता है खिलाड़ी लोगों के लिए, राइट। तो खिलाड़ी लोग कौन होते हैं? खिलाड़ी लोग वो होते हैं कि जो हंटिंग करते रहते हैं, राइट। I हर दिन उठेंगे, न्यूज़ पढ़ेंगे, एस्टिमेट लगाएंगे कि सरकार आज यहाँ पैसा खर्च कर रही है तो हम ही हैं ज्ञानी, हम ही हम ही सब कुछ इंटरनल इन्फॉर्मेशन होगी, हम जाके वहीं इन्वेस्ट करेंगे, राइट। कि जैसे फॉर एग्जांपल कि भाई रेलवे में एक्सीडेंट्स हो गए, अनफॉर्चुनेटली बहुत अनफॉर्चुनेट चीज़ है वो, तो अब सरकार का ध्यान जाएगा रेलवे पे, तो हम जाएंगे करेंगे रेलवे में इन्वेस्ट। हो सकता है आपके पैसे बन जाए, हो सकता है ना बने, लेकिन आप यहाँ पे अंतर्यामी नहीं हो रहे, राइट। बहुत सिंपल सी बात है, ये तो हर किसी को दिख रही है चीज़, ऐसा थोड़ी कि आपने कुछ मतलब कोई अलग इन्फॉर्मेशन उखाड़ ली मार्केट से। तो आप I R F C देखो, राइट, एंड यहाँ पे आप क्या देखोगे, यहाँ पे आप देखोगे कि अगर आप स्टॉक प्राइस उठाओ तो स्टॉक प्राइस दो साल पहले कितनी चल रही थी, ट्वेंटी वन ट्वेंटी फाइव, दो साल भी नहीं हुआ है पूरे, लेकिन डेढ़ दो साल, डेढ़ साल हुआ है तो, लेकिन यहाँ पे इक्कीस रुपये पे चल रहा था स्टॉक, अभी कितना चल रहा है भाई, अभी ये दस गुना हो गया है स्टॉक, करेक्ट, एंड दस गुना हो गया है। अब पिछले दो साल में प्रॉफिट प्रॉफिट कितने बढ़े हैं तो आप देख लो भाई कि कितने दस गुना हो गए हैं, नहीं डबल हुए हैं, राइट। सो इतना बढ़ गया स्टॉक प्राइस। अब आप जाके खरीद रहे हो कि सरकार और खर्च कर लेगी पैसा रेल पे तो और बढ़ते ही चला जाएगा। यार एक अति होती है ना, अब ऐसे थोड़ी कि यहाँ पे पी कितना है स्टॉक का, आप देखो फोर्टी फाइव के पी पे चल रहा है, वो भी railway heavy infrastructure stock, doesn't make sense. अब पंटरिंग है, पंटरिंग मतलब कि खिलाड़ी लोग हैं, अब कई बार लग जाता है तुक्का, कई बार नहीं लगता है। लेकिन मैं आपको एक बात क्लियर कर दूं कि इस समय ना किसी के अंदर इतनी दम नहीं होगी कि किसी का दस लाख रुपए का पोर्टफोलियो है वो जाके बोले कि चलो अब मैं ना पाँच लाख लगा रहा हूँ इसमें, या मैं दो लाख लगा रहा हूँ इसमें, ऐसे आप दस बीस परसेंट वाले नहीं मिलेंगे आपको, ऐसे पाँच पाँच हज़ार रुपये लगाने वाले लोग मिलेंगे अगर दस लाख का पोर्टफोलियो, और फिर उसमें वो खुश होते हैं कि हमारा सौ परसेंट रिटर्न बन गया, पाँच सौ परसेंट रिटर्न बन गया, कितनी कैपिटल पे, right. So I mean that's the most important point. तो थोड़ा वो सोच समझ के करना, फालतू की रिस्क मत लो। पी रेशियो के बारे में डेफिनेटली सोचो। अभी ऐसी कंपनियां मत पकड़ो जहाँ पे ई नहीं बढ़ेगा, राइट, या अर्निंग्स बहुत ज़्यादा प्रोपोर्शनेटली ग्रो नहीं करेंगी जितनी स्टॉक प्राइस ग्रो कर चुकी है। स्टॉक कोई भी बढ़ सकता है, वो मैं आपको लिख के थोड़ी दे सकता हूँ कि I R F C नहीं बढ़ेगा या बढ़ेगा, लेकिन आपको थोड़ा सा दिमाग लगाना है कि यार अब ऐसे में दिक्कत ही हो जाती है। अब आप तो इमेजिन करके बैठे हो कि बजट में अनाउंसमेंट हो जाएगी एंड ये स्टॉक ना एकदम दौड़ लगा देगा, हर कोई सोच के यही बैठा हुआ है। मान लो कि नहीं हुआ, फिर फिर इसमें ना इतने लोअर सर्किट लगेंगे कि आप निकल भी नहीं पाओगे ऐसे स्टॉकों से। सो थोड़ा सा दिमाग लगा लेना, डिफेंस, रेलवेज, इन सब चीज़ों में जिनकी बहुत ज़्यादा ग्रोथ हो चुकी है। कुछ कुछ स्टॉक दो दो सौ, ढाई ढाई सौ के पी पे चल रहे हैं, कृपया करके मत खरीदना वाले स्टॉक्स। सिंपल सा पॉइंट वो है, ठीक है। अगर आपने ब्रॉड बेस्ड इन्वेस्टिंग करनी है, अगर मान लो कि आपको बहुत ज़्यादा पैसे बनाने का शौक है कि यार हमें मज़ा नहीं आता बारह तेरह परसेंट से, तो कोई बात नहीं, एक ब्रॉड बेस्ड इन्वेस्टिंग कर लो। बारह तेरह परसेंट तो आपके निफ्टी फिफ्टी में डाल के बन जाएंगे, है ना। निफ्टी फिफ्टी में, निफ्टी फिफ्टी की जगह पे स्मॉल कैप टू फिफ्टी पकड़ लो, राइट। उसमें डबल बनता है इसका return over a long term. अगर आप तीन चार साल के लिए होल्ड करके रख लो तो average C A G R small cap mid cap का चौबीस पच्चीस परसेंट के आसपास निकल के आता है। तो उस हिसाब से आप देख लो, है ना। लेकिन यहाँ पे क्या हुआ, आपकी ना इंडिविजुअल रिस्क के प्रति आप एक्सपोज नहीं हो, तो मैं आपको उस हिसाब से गाइड कर रहा हूँ। अब आपकी मर्जी है, अब आप उसको कैसे फॉलो करते हो। मेरा जॉब है कि मैं आप जितने लोगों तक सही इन्फॉर्मेशन पहुँचा पाऊँ, मैं पहुँचाने की कोशिश करता हूँ। अब मैं आपको एक व्यू पॉइंट और क्लियर कर दूँ, वो है निफ्टी मैनेजमेंट को लेके। तो निफ्टी मैनेजमेंट का मतलब क्या होता है कि देखो, वापस निफ्टी के चार्ट पे चलते हैं, तो आप देखोगे कि देखो निफ्टी को है ना मैनेज करा जा रहा है, हमेशा मैनेज करा जाता है कि जैसे इस रेंज में घुमाया जा रहा है। अब ऐसे थोड़ी है कि यार ये नो रैंडम चार्ट पैटर्न बन गए एंड ऑल that stuff, नहीं, ये तो बेसिकली टेक्निकल जो बने हैं वो भी मैनेज करे जाते हैं बहुत हद तक, राइट। ऑपरेटर्स मैनेज करते हैं। ये जो ब्रेकआउट हुआ है इसी को भी मैनेज करा गया होगा, राइट, कि अभी आप की ऐसे होल्ड लगा दी गई होगी कि यार आपका आपकी रैली छूट रही है, ये वो स्टफ। तो अब इंपॉर्टेंट सवाल ये आता है कि देखो निफ्टी मैनेजमेंट का मतलब क्या होता है। निफ्टी मैनेजमेंट का मतलब ये होता है कि देखो अभी निफ्टी का लेवल डिसाइड कर दिया कि पच्चीस हज़ार के आसपास घुमाते हैं या इस रेंज में घुमाते हैं, पच्चीस तेईस से लेके छब्बीस तक, एंड इसको रखेंगे छः महीने तक। अब इसमें होगा क्या कि इसमें होगा सेक्टर रोटेशन। सेक्टर रोटेशन का मतलब क्या हुआ कि जैसे मान लो निफ्टी बैंक जो है, निफ्टी प्राइवेट बैंक, राइट, उसको दबा देंगे, उसको है ना भी साइड में ही रखेंगे। लेकिन कुछ और स्टॉक हैं जैसे जो ओवर वैल्यूड हैं, रियल स्टॉक्स बढ़ा दिए दौड़ा दिए, राइट, कुछ डिफेंस स्टॉक्स बढ़ा दिए दौड़ा दिए, फिर इनको एकदम से गिरा देंगे एंड फिर इसको उठा देंगे। तो अब देखो ये उठने, लोग क्या करते हैं, लोग ये सोचते हैं कि मैं ना IT में घुस जाता हूँ, फिर उसके बाद है ना मैं डिफेंस में चला जाऊँगा, फिर मैं उसके बाद पैसा रोटेट करके बैंक्स में चला जाऊंगा, so sector one, sector two, sector three में मैं रोटेट कर लूँगा बहुत आराम से। ये सेक्टर रोटेशन आप आइडेंटिफाई नहीं कर सकते इतने आसानी से, ये बहुत मुश्किल होता है। जिनका फुल टाइम जॉब है उनको भी तकलीफ होती है ये सब असेसमेंट करने में। आप कर क्या सकते हो कि आप अंडर वैल्यूड चीज़ खरीद सकते हो और आराम से बैठ सकते हो अच्छे दिनों के लिए, दैट्स इट। सिर्फ आपको उस चीज़ पे दिमाग लगाना है। जैसे कि फॉर एग्जांपल आप प्राइवेट बैंक्स देख लो, जैसे कि आप hdfc देख लो, ICICI देख लो, एक्सिस देख लो, कोई भी जो भी आपको प्राइवेट बैंक ठीक लगे वो आप देख लो। ओवर वैल्यूड है, आप खुद असेसमेंट कर लेना, नहीं है ऐसा बहुत ज़्यादा, राइट। आईटी देख लो, टीसीएस के बारे में मैंने अपनी मेंबर कम्युनिटी पे बोला था थोड़े टाइम पहले, मतलब दस दिन हुए होंगे, आज छः परसेंट सात परसेंट ऊपर है, अच्छा रनअप दे रहा है, राइट। एक पीवीआर आइनॉक्स के बारे में मैंने बोला था, तो पीवीआर आइनॉक्स भी अच्छा रनअप दिया है पिछले महीने भर में, सात आठ परसेंट ऊपर बढ़ गया है वो। तो मैं कहना ये चाहता हूँ कि देखो, अंडर हमेशा जब भी, भी आप स्टॉक इन्वेस्टिंग कर रहे होते हो, आपका गोल होता है कि आप हाइपर ओवर वैल्यूड चीज़ मत खरीदो। अंडर वैल्यूड में भी हम यू नो सही आइडेंटिफाई कर पाएँ नहीं कर पाएँ, लेकिन अगर आपने ओवर वैल्यूड चीज़ खरीद ली ना, तो उसमें जैसे ही बीस परसेंट का लॉस होगा आपके होश उड़ जाएंगे। तो एटलीस्ट वो प्रिवेंट करना बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। अंडर वैल्यूड चीज़ भी डीपली अंडर वैल्यूड हो सकती है। मैं ये नहीं बोल रहा कि hdfc बैंक इस पॉइंट से गिर नहीं सकता, बिल्कुल गिर सकता है, उसमें दुनिया भर की खबरें निकाल सकते हैं वो लोग, लेकिन आपको खुद समझ में आ रहा होगा कि hdfc bank over valued नहीं है अभी। सो, इस हिसाब से आप थोड़ी सी इन्वेस्टिंग कर लेना। अगर आपको ज़्यादा समझ नहीं आता तो कृपया करके एसआईपी अपनी जारी रखें, ज़्यादा खिलाड़ी ना बने। जो आपके पास ओवर वैल्यूड स्टॉक्स हैं उसमें से निकल जाएँ, बहुत इंपॉर्टेंट है। अब बजट का फाइनल पॉइंट, बजट का मैं एक अलग वीडियो भी बनाऊंगा, लेकिन मुझे नहीं लगता कि बजट ऐसा कुछ बहुत धमाल मचा देगा, राइट। ऐसा कुछ भी नहीं होगा। ऑलरेडी एग्जिस्टिंग जो गवर्नमेंट थी पुरानी वाली वही है, वही कंटिन्यू कर रही है, वही सिमिलर पॉलिसीज़ कंटिन्यू करेगी। इनफैक्ट इस बार तो थोड़ी साठ गांठ की सरकार है, तो मुझे लगता है कि स्टेट लेवल पे थोड़ा सा ज़्यादा ध्यान रहेगा। मे बी हो सकता है कुछ बजट उनकी तरफ डाइवर्ट करा जाए, आप मेरा इशारा समझ रहे होगे। तो बहुत बजट पे खेलना on stocks does not make much sense. आप सिंपल से अंडर वैल्यूड एसेट्स पकड़ें, उसमें इन्वेस्टेड रहें, बहुत ज़्यादा खिलाड़ी ना बने। अभी घबराने की कोई बात नहीं है। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि आप बीस परसेंट अपना पोर्टफोलियो कैश में रखें, जिससे कि आप डाउनवर्ड एवरेज कर सकें। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट स्ट्रैटेजी हो जाती है। बाकी गाइडेंस के लिए आप मेरी मेंबर कम्युनिटी भी ज्वाइन कर सकते हैं, जो मैं इंग्लिश चैनल पे चलाता हूँ। मैं लिंक डाल दूंगा नीचे अगर आपको अच्छा लगे। उसमें मैं रेगुलरली आता हूँ, ऑलमोस्ट डेली आता हूँ एंड कुछ आपको अपडेट देता हूँ स्टॉक मार्केट के बारे में। तो उसमें क्विक इन्फॉर्मेशन हो जाती है, हर दिन वीडियो बना पाना संभव नहीं है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि इससे आपको थोड़ी सी कंसेप्चुअल क्लैरिटी मिली होगी। कुछ अगर आपके क्वेश्चंस हैं तो आप कमेंट्स में ज़रूर बताएं, मैं उस हिसाब से अगला वीडियो भी स्ट्रक्चर करके फटाफट बना दूंगा। Thank you so much for watching and I will see you soon.